Hello students, let us see exercise 2.5 question number 8। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8 को। देखिए क्वेश्चन नंबर 8 है 15 into within bracket y minus four minus two within bracket y minus nine plus five within bracket y plus six equal to zero. हमें सिंप्लीफाई करना है और y का वैल्यू निकालना है। तो चलिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं। तो देखिए यहाँ पर मल्टीप्लाई का साइन है, 15 into y equal to fifteen y, और ये प्लस माइनस का इंटू माइनस फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, और यहाँ पर चलिए मल्टीप्लाई कर लेते हैं, माइनस प्लस का into minus two into y two y, और ये माइनस माइनस का इंटू प्लस टू नाइन जा एटीन, तो आ गया प्लस एटीन। अब ये प्लस प्लस का into plus five into y five y, और ये प्लस प्लस का इंटू प्लस फाइव सिक्स जा थर्टी इक्वल टू जीरो। अब हम क्या करेंगे, वाई वाई को एक पास कर लेंगे और नंबर नंबर को एक पास कर लेंगे। तो देखिए प्लस वाई जो है एक पास कर लीजिए फिफ्टीन वाई, और ये प्लस फाइव वाई, और उसके बाद माइनस टू वाई, ठीक है, और नंबर को अब लिख लेते हैं माइनस सिक्सटी, और ये प्लस एटीन, और ये प्लस थर्टी इक्वल टू जीरो। अब देखिए fifteen y plus five y equal to क्या आ गया ट्वेंटी वाई, और ये माइनस टू वाई है तो माइनस टू वाई, ये माइनस सिक्सटी है minus sixty, thirty plus eighteen equal to कितना हो गया plus forty eight equal to zero. अब ट्वेंटी वाई में से टू वाई माइनस करेंगे आ जाएगा एटीन वाई, और माइनस सिक्सटी में से प्लस फोर्टी एट निकाल देंगे तो minus twelve equal to zero. अब माइनस ट्वेल्व को हम राइट साइड भेज देंगे तो आ जाएगा eighteen y equal to twelve, ठीक है, माइनस ट्वेल्व को राइट में भेजा तो प्लस ट्वेल्व हो गया। अब देखिए एटीन क्या है, मल्टीप्लाई में है तो इधर भेजेंगे डिवाइड में होगा राइट साइड में, तो y equal to twelve divide by eighteen, काट दीजिए सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन, तो y इक्वल टू आ गया two by three. Okay, it is your answer. Now let us see exercise 2.5 question number 9। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9 को। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 9 है three within bracket five z minus seven minus two within bracket nine z minus eleven equal to four within bracket eight z minus thirteen minus seventeen. अब देखिए इसको हमको सिंप्लीफाई करना है और जेड की वैल्यू निकालना है क्योंकि जेड यहाँ पर वेरिएबल है। तो चलिए देखिए सबसे पहले हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं। तो 3 का मल्टीप्लाई दोनों में है, तो ये देखिए 3 इंटू फाइव करेंगे, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिफ्टीन जेड आ गया, और ये प्लस माइनस का इंटू माइनस थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन आ गया, और ये माइनस प्लस का इंटू माइनस टू नाइन जा एटीन, एटीन जेड क्योंकि साथ में जेड है, और ये माइनस माइनस का into plus two into eleven, eleven two जा twenty two, plus twenty two आ गया इक्वल टू फोर एट जा थर्टी टू, थर्टी टू जेड, तो यहाँ लिख देंगे थर्टी टू जेड, और ये प्लस माइनस का into minus four into thirteen, thirteen four जा फिफ्टी टू, माइनस फिफ्टी टू, और ये माइनस सेवनटीन, ठीक है। अब हम इसको थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। तो ये फिफ्टीन जेड है, फिफ्टीन जेड, उसके बाद ये कर माइनस एट्टीन जेड है लिख लेंगे, minus eighteen z, z z को एक पास कर लेंगे और नंबर नंबर को एक पास कर लेंगे, माइनस ट्वेंटी वन और ये plus twenty two equal to ये थर्टी टू जेड और ये minus fifty two minus seventeen कितना हो गया माइनस सिक्सटी नाइन, अब हम इसको थोड़ा सॉल्व कर लेंगे, तो माइनस एटीन जेड में से प्लस फिफ्टीन जेड निकाल देंगे तो क्या बचेगा, माइनस थ्री जेड, और ये plus twenty two minus twenty one equal to plus one, तो इक्वल टू है equal to thirty two Z minus sixty nine. अब देखिए नंबर नंबर को एक पास कर लेंगे और जेड जेड को एक पास कर लेंगे, तो वन है वन लिख लेंगे और माइनस सिक्सटी नाइन को लेफ्ट में लाएंगे तो प्लस सिक्सटी नाइन हो जाएगा, equal to thirty two Z, और माइनस थ्री जेड को राइट में भेजेंगे तो प्लस थ्री जेड, तो sixty nine plus one seventy equal to, और ये thirty two Z plus three Z equal to thirty five Z, तो आ गया thirty five Z equal to seventy. अब थर्टी फाइव यहाँ पर मल्टीप्लाई में है तो लेफ्ट में भेजेंगे डिवाइड में हो जाएगा, तो seventy divide by thirty five equal to Z, ठीक है, क्योंकि थर्टी फाइव को मैंने क्या हम कहाँ भेज दिया, इस थर्टी फाइव को मैंने लेफ्ट साइड भेज दिया, डिवाइड में चला गया, तो बचा क्या जेड, तो काट देंगे थर्टी फाइव वन जा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव टू जा सेवेंटी, तो जेड इक्वल टू क्या आ गया two. It is your answer. Now let us see exercise 2.5 question number 10। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 10 को। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 10 है zero point two five within bracket four F minus three equal to zero point zero five within bracket ten F minus nine. तो देखिए हमको इसको सिंप्लीफाई करना है और एफ की वैल्यू निकालना है। तो देखिए 0.25 को हम फ्रैक्शन में लिखेंगे तो क्या हो सकता है, इस पॉइंट को हटाएंगे तो क्या होगा, 25 डिवाइड बाई 100 होगा। अगर इस पॉइंट को हटाएंगे तो नीचे क्या आएगा 100, क्योंकि दो अंक पे पॉइंट है, अपान 100 करेंगे पॉइंट हट जाएगा। तो आप लिख लेंगे 25 divide by 100 within bracket four F minus three equal to, अब यहाँ भी पॉइंट हटा देंगे, दो अंक पे लगा हुआ है तो five upon hundred within bracket ten F minus nine काट देते हैं। तो चलिए काट दीजिए, तो ये 100 और ये 100 कैंसिल हो गया। देखिए डिनोमिनेटर में इसके 100 है और इधर भी 100 है, कट गया। और न्यूमरेटर काट देते हैं, फाइव वन जा फाइव और ये फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, इस तरीके से काटेंगे। तो यहाँ पर बचा क्या, five within bracket four F minus three equal to, अब यहाँ पर 1 है, 1 का मल्टीप्लाई करने पर यही नंबर आएगा, तो इक्वल टू आ जाएगा टेन एफ माइनस नाइन। अब 5 का मल्टीप्लाई दोनों में कर देंगे, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ट्वेंटी एफ, और ये प्लस माइनस का इंटू माइनस फाइव थ्री जा fifteen equal to ten F minus nine. अब हम एफ एफ को एक पास कर लेंगे, नंबर नंबर को एक पास कर लेंगे, तो ये ट्वेंटी एफ अपने स्थान पे है और प्लस टेन एफ को लेफ्ट में लाएंगे तो minus ten F equal to, ये माइनस नाइन अपने स्थान पे है और ये माइनस फिफ्टीन को हम राइट साइड में लाएंगे तो प्लस फिफ्टीन हो जाएगा। Twenty F minus ten F equal to ten F equal to, देखिए ट्वेंटी एफ में से टेन एफ माइनस करेंगे तो क्या आएगा, टेन एफ आएगा इक्वल टू, अब फिफ्टीन माइनस नाइन करेंगे सिक्स। अब देखिए टेन जो है इंटू में है, राइट साइड में भेजेंगे डिवाइड में होगा, तो F equal to six by ten, ठीक है ना। अब सिक्स बाई टेन है, चाहे इसको काट देंगे, काट दीजिए, देखिए टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, थ्री बाई फाइव आ गया, और फाइव वन जा फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी होता है, तो जीरो पॉइंट सिक्स आ जाएगा। वैसे भी आप जानते हैं सिक्स बाई टेन करेंगे तो क्या आएगा, एक जीरो है, एक अंक पे पॉइंट लग जाएगा, जीरो पॉइंट सिक्स आएगा, तो एफ की वैल्यू क्या आ गई, जीरो पॉइंट सिक्स। ओके।